नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल जी यू एस टी यानी कि Gharelu Upay Saral Tarikey में। दोस्तों, घर के बड़े बुजुर्गों के पास अक्सर हर दर्द और हर मर्ज का इलाज होता है। पेट या किडनी में स्टोन है तो उसके लिए भी उनके पास कई घरेलू नुस्खे होते हैं। इसी तरह से मेरी जो नानी माँ है उनके पास भी घरेलू नुस्खा बहुत है। मैं आज आपको उसी में से एक अपनी नानी माँ द्वारा बताया हुआ जो नुस्खा है वो मैं नुस्खे बताऊंगी। उनमें से पांच नुस्खे हैं जो कि आप अपना सकते हैं। पांच नुस्खों में से कोई भी एक, और उसके द्वारा आप अपनी पथरी को ख़त्म कर सकते हैं, चाहे वो पथरी किडनी में हो, चाहे वो पथरी पेट में हो। घर के बड़े और बुजुर्गों के पास अक्सर हर दर्द और मर्ज का इलाज होता ही है दोस्तों। तो चलिए ये पांच नायाब नुस्खे मैं आज आपको बताऊंगी जो मेरी नानी माँ के द्वारा मुझे बताया गया था। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, जो पहला उपाय मैं आपको बताने जा रही हूँ वो ये है कि अगर आपके पेट में पथरी है तो इसके लिए पत्थर चट्टा के पौधों का, जो पत्थर चट्टा का पौधा आता है उसका एक पत्ता लीजिए और उसमें मिश्री का कुछ दाना मिला करके साथ में खा लीजिए। पत्थर चट्टा के साथ में थोड़ी सी पाँच छः दाने मिश्री के मिश्री के मिला लीजिए और उसको खा लीजिए। पत्थर चट्टा दोस्तों औषधि गुणों वाला एक पौधा होता है जिसका उपयोग किडनी और पेट से जुड़ी बीमारियों के इलाज में किया जाता है। ये पौधा दोस्तों सदाबहार होता है और ये पौधा भारत में भी हर जगह आसानी से आपको मिल जाएगा। दोस्तों, ये जो पत्थर चट्टा की पत्तियां हैं ये kidney stone की समस्या से निजात दिलाने में काफ़ी मदद करती हैं। जो दूसरा उपाय दोस्तों जो मेरी नानी माँ द्वारा बताया गया है वो यह है कि एक ग्लास पानी में तीन से चार बड़ी इलायची जो होती है उसके एक चम्मच दाने, एक चम्मच मिश्री और थोड़े से जो खरबूजे के बीज होते हैं उसको भिगो दीजिए और रोज़ाना सुबह इस पानी को आपको पीना है और इन सभी चीज़ों को खा भी जाना है। जिस पानी में आप भिगोएंगे उस पानी को आप पी लेंगे और जितनी चीज़ें आपने भिगोई हैं उनको आप खा लेंगे। आप देखेंगे कि कुछ ही दिनों में आपकी पथरी जो है वो निकल जाएगी।
जो तीसरा उपाय है दोस्तों वो ये है कि आंवला, आंवला भी पथरी को निकालने में बहुत मदद करता है दोस्तों। इसके लिए आपको क्या करना है कि रोज़ाना सुबह एक एक चम्मच आंवले का पाउडर आपको खाना है। आंवले के अलावा पथरी के इलाज में जो है वो जामुन भी काफ़ी कारगर है, तो आप जामुन का जो पाउडर है वो भी बना के रोज़ सुबह आंवले की तरह ही खा सकते हैं। नानी माँ द्वारा बताया हुआ जो चौथा उपाय है दोस्तों पथरी को निकालने के लिए, वो है पपीते की जड़। पपीते की जड़ भी काफ़ी मदद करती है दोस्तों पथरी को निकालने के लिए। इसके लिए आपको जो उपाय करना है वो ये करना है कि सात से आठ ग्राम आप पपीते की जड़ को लेंगे और एक गिलास पानी में अच्छी तरह से इसको घोल लेंगे और फिर इसे आप छान लेंगे और इसको छानने के बाद रोज़ाना इस पानी को आपको पीना है। ऐसा करने से आपकी जो पथरी है वो गल जाएगी और कुछ ही दिनों में बाहर निकल जाएगी। दोस्तों पांचवा तरीका ये है नानी माँ द्वारा बताया हुआ कि पथरी पेट में हो या फिर किडनी में, लेकिन एक बात का ध्यान जो है आप सभी को रखना है, वो ध्यान क्या है दोस्तों? वो ध्यान ये है कि आपको बहुत ज़्यादा पानी पीना है। जितना ज़्यादा आप पानी पिएंगे शरीर में से जो गंदगी है वो पूरी तरह से बाहर निकल जाएगी और पथरी होने का जो डर है वो कभी रहेगा ही नहीं। दरअसल दोस्तों किडनी शरीर में एक फ़िल्टर का काम करती है। जब शरीर में पानी की कमी हो जाती है तो किडनी पानी की कम मात्रा छानती है। इसकी वजह से ही शरीर में जो मौजूद कैल्शियम, यूरिक एसिड जैसी कई जो अन्य चीज़ें शरीर से बाहर नहीं निकल पाते हैं वे ही पथरी का रूप ले लेते हैं। तो आप सभी को समझ में आ गया होगा दोस्तों अच्छी तरह से कि पथरी क्यों हमें हो जाती है। तो पांचवा जो उपाय है वो भी आप ज़रूर करें। इस तरह से दोस्तों पांच उपाय जो नानी माँ द्वारा बताए गए थे वो मैंने आपको बताए हैं। वीडियो पसंद आई है दोस्तों तो ज़रूर इसे लाइक करें और इसे शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जानें और स्वस्थ रहें।
अगली वीडियो में आप सभी से फिर मुलाकात होगी दोस्तों। तब तक वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। नमस्कार दोस्तों।